नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त रवी चप्टे और आज हम देखेंगे क्रिया के काल सबसे पहले हम देखेंगे काल किसे कहते हैं? काल का अर्थ होता है समय प्रिया के जिस रूप से कारिय करने या होने के समय का बोध होता है उसे प्रिया का काल कहते है प्रिया के काल के मध्यम से व्यापार का समय और उसकी पूर्ण अथ्वा अपूर्ण अवस्ता का पता चलता है जैसे सुनील पढ़ाही करता है यह वक्य वर्तमानकाल का है वर्तमानकाल मतलब जो समय चल रहा है दुसरा वक्य देखिए सुनील पढ़ाही कर रहा था यह वक्य भूतकाल का है भूतकाल मतलब जो समय बीत चुका है तीसरा वाक्य देखो सुनील पड़ाई करेंगा यह वाक्य भविश्यकाल का है भविश्यकाल मतलब जो समय आने वाला है इन तीनों वाक्यों में करता है, कर रहा था, करेंगा इस क्रिया के माध्यम से कारिय करने या होने के समय का बोध होता है मुख्य रूप से क्रिया के तीन काल होते हैं एक वर्तमान काल, दुसरा भूत काल, तीसरा भविश्य काल वर्तमान काल से हमें चल रहे समय का बोध होता है भूत काल से हमें बीते हुए समय का बोध होता है और भविश्य काल से हमें आने वाले समय का बोध होता है मुख्य रूप से क्रिया के तीन काल होते है यह हमने अभी देखा है अब हम देखेंगे वर्तमान काल किसे कहते है क्रिया के जिस रूप से कारिय का वर्तमान समय में होने का बोध होता है उसे वर्तमान काल कहते है वर्तमान काल में कारिय अभी हो रहा है या निरंतर चल रहा है ऐसा सूचित होता है जैसे सुनिल पढ़ाई करता है मैं घर जा रहा हूँ शीतल ने आम खाये है दिल्ली से गाड़ी आती होगी दिनेश आया हो इन वक्यों में प्रिया के रूप से हमें कारिय का वर्तमान समय में होना सूचित हो रहा है यहाँ पर पाचों वक्य आपको अलग-अलग दिखाई दे रहे है तो आपको मैं बता दू पहला वक्य यह सामान्य वर्तमान काल का है दुसरा वक्य यह अपूर्ण वर्तमान काल का है तीसरा वक्य यह पूर्ण वर्तमान काल का है चौधा वक्य यह संदीग्द वर्तमान काल का है और बाच्वा वक्य यह संभाव्य वर्तमान काल का है भूतकाल किसे कहते है? क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का बोध होता हो उसे भूतकाल कहते है दुसरी परिभाशा देखो जिस क्रिया से कारिय के समाप्त होने का पता चलता है उसे भूतकाल कहते है जैसे दीपक ने पत्र लिखा, आकांग्षा खेल रही थी, हरश्यदा ने गीद गाया था, छात्र फुटबॉल खेले होंगे, रामा ने अनार खाया है इन वक्यों में विया के माध्यम से हमें कारिय समाप्त होने का पता चलता है, यहां पर पहला वक्य यह सामान्य भुतकाल का है, दूसरा वक्य अपूर्ण भुतकाल का है, तीसरा वक्य यह पूर्ण भुतकाल का है, चौथा वक्य संधिक्द भुतकाल का है, और पाच्वा वक यह आसन्य भूतकाल का है। भविश्यकाल किसे कहते है। क्रिया के जिस रूप से कार्य का आने वाले समय में करना या होना प्रगट हो उसे भविश्यकाल कहते है। दूसरी परिभाशा देखो। भविश्य में होने वाली क्रिया को भविश्यकाल कहते है। जैसे वैभव पत्र लिखेंगा। शायद कल बारीशो तुम महनत करोंगे तो फल अवश्य मिलेंगा। घन शाम नई साइकिल खरीदेगा। दीपक उत्तिर न होगा। इन वाक्यों में क्रिया के रूप से हमें कार्य आने वाले समय में या भविश्य में होने का वोध होता है। पर पहला वाक्य यह सामान्य भविश्यकाल का है। दूसरा वाक्य यह संभाव्य भविश्यकाल का है। तीसरा वाक्य हेतु-हेतु मदविश्य भविश्यकाल का है। और पाचवा वाक्य यह संभाव्य भविश्यकाल का है। अगले वीडियो में हम वर्तमानकाल, बोतकाल और भविश्यकाल के भेद देखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।